हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है Best Website Hosting 2023। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ 2023 का सबसे बढ़िया Website Hosting, और यहाँ पर आपको फ्री डोमेन भी मिलेगा और बहुत सारे फ्रीबीज है यहाँ पर। और इसके अलावा दुनिया का सबसे बढ़िया अप टाइम आपको यहाँ पे इस वेबसाइट में देखने को मिलेगा। यहाँ से अगर आप होस्टिंग परचेस करोगे तो आपको सबसे बेस्ट अप टाइम भी मिलता है। और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक Dicount Link भी प्रोवाइड करूंगा, जिसके थ्रू आपको 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। और वो जो 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट है वो आपको हमारे लिंक के थ्रू ही मिलेगा। लेकिन गाइज इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना एक बार, ताकि आपको समझ में आ जाए कि कौन सा प्लान परचेस करना है और कितने सालों के लिए परचेस करना है। और एक और बोनस है जो कि इस वीडियो के एंड में बताऊंगा कि रिन्यूअल के टाइम पे अपनी कॉस्टिंग को आप कैसे कम कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे पहले कि वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Dicount Link पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तब आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर, जो कि है Bluehost dot in. इस Dicount Link के थ्रू आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, यानी कि 65% का डिस्काउंट कंपनी आपको प्रोवाइड कराएगी और इसके अलावा एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। तो वो लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा रहा हूँ, वहां से जाके आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। लेकिन गाइज इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बहुत इंफॉर्मेशनल बातें बताने जा रहा हूँ ब्लूहोस्ट के बारे में, और कुछ और बोनस भी है, कुछ बोनस वीडियोस भी है और कुछ बोनस लिंक्स के बारे में मैं आपको बात करूंगा, और रिन्यूअल के टाइम पे अपने कॉस्ट को कैसे कम कर सकते हैं होस्टिंग में, तो वो चीज़ भी मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। ठीक है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि रिन्यूअल वाली जो बात है वो वीडियो के एंड में बताऊंगा, और कौन सा प्लान परचेस करना है इन सब चीज़ों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, अब Best Website Hosting 2023 की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो गाइज मैं आपको बता दूं 2021 और 2022 में जो बेस्ट होस्टिंग का अवार्ड मिला था वो ब्लूहोस्ट को मिला था। ठीक है, अब क्योंकि ब्लूहोस्ट जो है एक ऐसी web hosting कंपनी है जो WordPress होस्टिंग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, और यही एक बहुत बड़ा रीज़न बन जाता है कि ब्लूहोस्ट को सबसे ज़्यादा लोग पसंद इसीलिए करते हैं, जो लोग सबसे ज़्यादा ब्लूहोस्ट को ट्रस्ट भी इसलिए करते हैं क्योंकि WordPress के लिए इसकी जो कंपैटिबिलिटी है वो मार्केट में बेस्ट है। ठीक है, ये बात तो हम कभी भी बिल्कुल भी नकार नहीं सकते कि WordPress के लिए ब्लूहोस्ट सबसे कंपैटिबल web hosting है। ठीक है, और इसी चीज पर ब्लूहोस्ट ने सबसे ज्यादा फोकस किया है, सबसे ज्यादा मेहनत की है, और इसी मेहनत का फल है कि WordPress होस्टिंग में ये बेस्ट है। और साथ में WordPress होस्टिंग के लिए आपको जो कुछ भी चाहिए सब कुछ यहाँ पे मिल रहा है। और इसके अलावा इस पिछले 2022 के आ, मिड मतलब यानी कि जुलाई अगस्त से शुरू कर, करा, कर, करा जाए, सॉरी तो अगर हम पिछले साल जुलाई अगस्त अगर शुरू करें तो तब से ब्लू होस्ट जो है वो ई कॉमर्स होस्टिंग के इंडस्ट्री में भी आ गया है। तो वू कॉमर्स होस्टिंग के नाम से वू कॉमर्स होस्टिंग भी सेल कर रहा है। इस पर अभी बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं। अभी जो वू कॉमर्स है ये भी अगर देखा जाए तो WordPress पे ही काम करेगा। तो ये सारी जो चीजें हैं ये ब्लू होस्ट की बहुत अच्छी है। और अब हम बात करते हैं अप टाइम की, जो कि जिसके लिए मतलब हम वेब होस्ट, कोई web hosting में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, अप टाइम होती है, ठीक है, बैंडविड्थ होती है, ठीक है, उनका सर्वर कहाँ पर इंडियन सर्वर भी मिलना चाहिए, यूएस सर्वर के साथ इंडियन सर्वर भी होना चाहिए। तो ये सारी चीजें जो है ब्लू होस्ट प्रोवाइड करा था। और अप टाइम जो है 99.95% का अप टाइम हमें देखने को मिलता है। इससे ऊपर का अप टाइम की गारंटी कोई भी होस्टिंग कंपनी नहीं देती है, ठीक है। इसके बराबरी में को थोड़ी बहुत होस्टिंग कंपनियां प्रोवाइड करवाती है, लेकिन वो होस्टिंग कंपनीज भी फिर जो प्राइसिंग रखती है अपना वो twelve thousand per month, twenty five thousand per month, fifteen thousand per month, ठीक है, इतना कॉस्टली होता है, तो बहुत ज्यादा कॉस्टली हो जाता है वो, तब जाके हमें 99.95% का अप टाइम देखने को मिलता है। और ब्लू होस्ट जो है, ब्लू होस्ट को WordPress खुद रिकमेंड करता है। देखिए, Bluehost is one of the top recommended WordPress provider by WordPress dot O R G. और बाकी के जो प्रोवाइडर्स थे जिनकी मैंने बात की थी कि जो प्राइसिंग की मैंने बात की थी पच्चीस हजार, पंद्रह हजार, बारह हजार रुपए पर मंथ देना पड़ता है, तो वो वाली जो कंपनियां होती है, जैसे कि अगर हम थोड़ा एग्जांपल लें तो फ्लाई व्हील एक अच्छी कंपनी है, और डब्ल्यू पी इंजन तो भी एक अच्छी कंपनी है, और इसके अलावा जो पेजली है जो कि सबसे महंगी manage web WordPress hosting provide करवाती है, तो पेजली जो कि महीने के आपसे बीस पच्चीस हजार रुपये जो है आराम से ले लेती है, तो ठीक है। तो वो जो होस्टिंग्स है उनके साथ ब्लू होस्ट को कंपेयर किया जाता है, ठीक है। तो ब्लू होस्ट जो है इस प्राइस रेंज पर मिलने वाली सबसे बढ़िया होस्टिंग। और मैं तो ये कहता हूँ कि अगर हम उस कंपनीज के साथ भी कंपेयर करें ना, ब्लू होस्ट कहीं भी पीछे नहीं रहता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपको देखिए, एक वो होता है कि मैंने चीपेस्ट के बारे में वीडियोस बना रखा है, यहाँ पर आपको चीप भी मिलता ही है, प्राइस जो है आप काफी cheapest hosting प्राइस यहाँ पे देखने को मिलता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मार्केट में सबसे कम प्राइस में ब्लू होस्ट ही सेल करता है, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूंगा, ठीक है। लेकिन आपको घूम फिर के ब्लू होस्ट के पास आना जरूर पड़ेगा, ये मैं कहूंगा, क्योंकि अगर आपने सस्ता होस्टिंग एक बार ले लिया, ठीक है, तो आप कहीं ना कहीं मंथली दस बीस रुपए बचाते हैं, ठीक है। अब उस दस बीस रुपए का आपने कहीं बचा भी लिया तो बाद में जाके जब आपको बहुत सारे इश्यूज आएंगे, जैसे कि आई नोट रेस्ट्रिक्शन का इश्यू आएगा, बैंडविड्थ जो दिखाते हैं वो प्रोवाइड कराते नहीं उसका इश्यू आएगा, अनलिमिटेड इतना स्टोरेज जो ब्लू होस्ट देता है वो कोई और कंपनी देती नहीं है, वहां पर इश्यू आ जाएगा, अप टाइम में बहुत बड़ा इश्यू आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है बहुत सारी कंपनियों में आपको देखने को मिलेगी, लेकिन ब्लू होस्ट में ये सब नहीं मिलता। तो उन कंपनीज को यूज करने के बाद एक या दो महीने यूज करने के बाद आप परेशान हो जाओगे, परेशान होकर आपको ब्लू होस्ट में आना पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर सर्विस भी काफी सारी कंपनीज की बहुत खराब रहती है, ठीक है। तो आपको एक तो आपको प्रॉब्लम आएगी, और प्रॉब्लम आने के बाद कस्टमर सर्विस भी अगर खराब हो तो कोई मतलब वाली बात ही नहीं है। और बहुत सारी कंपनियां जो नई कंपनियां जो सस्ते में होस्टिंग प्रोवाइड करवाती है वो सी पैनल नहीं प्रोवाइड करवाती, सी पैनल एक ऐसी चीज है जो सबको प्रोवाइड कराना चाहिए, लाइसेंस सी पैनल प्रोवाइड करवाना चाहिए, ऐसा नहीं कि क्रैक सी पैनल प्रोवाइड कराए, ठीक है। तो क्रैक सी, सी पैनल जो है थोड़ा सस्ता पड़ जाता है। सस्ता क्या, एक तरह से क्रैक सी पैनल देने वाली कंपनियों को वो एक तरह से फ्री ही पड़ जाता है। कभी कुछ प्रॉब्लम आ गई तो मेंटेनेंस का खर्चा पड़ता है, बाकी उसके अलावा अगर देखें तो क्रैक को क्रैक रखने के लिए वो लोग कुछ लोगों को पैसा देते हैं, तो वो एक अलग बात है। तो अगर उस चीज को अगर छोड़े तो बाकी जो प्रॉब्लम से हमें भी आएगी, क्योंकि जब क्रैक सी पैनल में कुछ प्रॉब्लम आएगी तो कुछ लोगों को उन्होंने बिठाया होता है उसको सॉल्व करने के लिए, जब वो सॉल्व करेंगे तो तीन चार दिन लग जाते हैं। इतने टाइम तक आप अपना सी पैनल यूज नहीं कर पाओगे। तो मतलब आप अपने वेबसाइट के सी पैनल को अगर एक्सेस नहीं कर पाओगे तो आप सोच सकते हो कि आपको कितनी सारी दिक्कतें आ सकती है। तो ये प्रॉब्लम है। तो अब ये हो गई, आ, हमने इसीलिए ब्लू होस्ट को हम प्रीफर करते हैं। अब ब्लू होस्ट हमें क्या क्या प्रोवाइड करवाता है इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। आप ब्लू होस्ट से कोई भी होस्टिंग अगर लोगे तो आपको फ्री डोमेन मिलता है, फ्री एसएस सर्टिफिकेट मिलता है, क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन मिलता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। अब सीडीएन का मतलब होता है कि content delivery network. Content delivery network का ये मतलब होता है कि आपका जो सर्वर है वो हो सकता है दुनिया के किसी भी कोने में, यूएस में हो, और आपका जो यूजर बैठा है वो इंडिया में बैठा है। अब आपका जो यूजर है मान लो कि दिल्ली में बैठा है, दिल्ली में बैठा बैठा वो अपने लैपटॉप पे आपकी वेबसाइट ओपन कर रहा है, तो आपकी वेबसाइट का जो वेबसाइट है वो यूएस में है, यूएस के किसी सर्वर में, तो रिक्वेस्ट कहाँ जाएगी? उस यूजर के लैपटॉप से यूएस में जो सर्वर में जिस जगह पर आपका वेबसाइट स्टोर्ड है वहां पर रिक्वेस्ट जाएगी, और वहां से वो रिक्वेस्ट पूरा उसके लैपटॉप तक वापस आएगी, तब जाके वो वेबसाइट जो है वो डिस्प्ले होती है। तो इसमें टाइम लगता है, क्यों? यूएस तक जाना पड़ रहा है ना, मतलब रिक्वेस्ट को यूएस तक जाना पड़ रहा है। अब ये मतलब नहीं है कि रिक्वेस्ट को यूएस में जाने, यूएस तक जाने में एक दो घंटे का टाइम है, नहीं, कुछ सेकंड्स मिनी सेकंड्स का फर्क पड़ जाता है, ठीक है। तो इसलिए हम जो है उस सेकंड्स और मिनी सेकंड्स को कम करने के लिए क्लाउडफ्लेयर सीडीएन जैसी कंपनी बाहर आई है। क्लाउडफ्लेयर जो है सीडीएन कंपनीज में सबसे टॉप लेवल की कंपनी है क्लाउडफ्लेयर, ठीक है। बहुत सारे लोग बहुत सारे जुगाड़ देखते हैं क्लाउडफ्लेयर को फ्री में लेने का, प्रीमियम लेने का, महंगा पड़ता है, वो चीज आपको यहाँ पे मिल जाता है। इससे होता यह है कि ये जो टाइम है इसे कम कर देता है क्लाउडफ्लेयर। कैसे करता है? दिल्ली में बैठे हुए उस बंदे के सबसे नजदीकी जो सर्वर रहेगा, दिल्ली में कोई ना कोई सर्वर रखा हुआ होगा, उस सर्वर पर भी आपके वेबसाइट की एक कॉपी को रख देगा। तो आपका जो यूजर है वो दिल्ली में बैठे बैठे दिल्ली के नजदीकी सर्वर से रिक्वेस्ट डाल के वहां से भी ले सकता है। और ऐसे ही हर किसी सर्वर में, दुनिया के हर किधर भी जहां जहां मतलब सर्वर्स है वहां वहां आपके वेबसाइट की कॉपी रखी जाएगी क्लाउडफ्लेयर सीडीएन के वजह से। तो ये जो सर्विस है वो सीडीएन प्रोवाइड करवाता है। तो इन सीडीएन के साथ ब्लू होस्ट का टाई अप है, इस वजह से जो है आपको free of cost Cloudflare CDN मिल जाता है। और twenty four into seven expert support है, भरोसा नहीं होता तो कॉल करके देख लेना, आपको यकीन हो जाएगा, ठीक है। एक ही बार कॉल करना पड़ेगा आपको, आप समझ जाओगे कि किस तरीके का सपोर्ट है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो है आपको क्या क्या मिलता है। देखिए, आप वेबसाइट्स बना सकते हैं, वो एक अलग बात है। हम बात करते हैं होस्टिंग की। WordPress hosting, manage WordPress hosting, WooCommerce hosting, shared hosting, dedicated hosting, और आपको ऑनलाइन स्टोर वगैरह बना के देते हैं, एसईओ सर्विस वगैरह करके देते हैं, तो सारा WordPress गाइडेंस सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। आपको एक ही जगह डोमेन वोमेन सब आपको यहीं से मिल जाएगा, आपको कहीं भी किसी भी दूसरी चीज के लिए जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब या मेनली मेनली जो Website Hosting हम परचेस करते हैं वो एक्चुअल में होता है शेयर्ड होस्टिंग। हम नॉर्मली जो सबसे चीप प्राइस में कोई भी होस्टिंग कंपनी जो प्रोवाइड करवाती है वो है शेयर्ड होस्टिंग। तो हम एक बार शेयर्ड होस्टिंग को ओपन करेंगे, ठीक है। अब जिन लोगों ने अभी तक कभी भी होस्टिंग परचेस नहीं की है, ठीक है, उन लोगों के लिए मैं बता देता हूं, जो बोनस वीडियोस मैंने आपको कहा था शुरू में, वो यह है, आपको यूट्यूब पे आके टाइप करना है Bluehost Hosting, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये वीडियो जिसके अंदर मैंने Bluehost Hosting आपको परचेस करके दिखाया, डोमेन होस्टिंग दोनों परचेस किया है इस वीडियो में। Dicount Link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो वीडियो अभी आप देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने WordPress इंस्टॉल किया है, थीम इंस्टॉल किया है, मतलब होस्टिंग को, डोमेन होस्टिंग को परचेस करके ऐसा सर्टिफिकेट एक्टिवेट किया, उसके बाद WordPress इंस्टॉल किया और उसके बाद थीम इंस्टॉल करके दिखाया। तो ये पूरा प्रोसेस मैंने इस वीडियो में दिखाया। अब इसके अलावा एक और वीडियो है जिसके अंदर मैंने आपको पूरा जो है WordPress का एक कंप्लीट ट्यूटोरियल बना के बताया हो। मतलब इसके अंदर चार घंटे का वीडियो है, आपको टाइप करना है WordPress tutorial for beginners DMarketing Wall. अब जैसे ही सर्च करोगे आपको ये एक वीडियो देखने को मिलेगा जिसपे अभी 1.2 मिलियन व्यूज है। अगर आप एक दो महीने बाद इस वीडियो को देखते हो तो हो सकता है 1.5 मिलियन व्यूज हो, तो वो सब चीजें डिपेंड करती है। लेकिन आपको ये देखना है कि जो वीडियो है वो तीन घंटे सैंतालीस मिनट का और थंबनेल यही रहने वाला है। तो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर मैंने आपको कंप्लीट WordPress सिखाया हुआ, मतलब बेसिक से लेके एडवांस तक सब कुछ बताया मैंने इसमें। और इसके भी डिस्क्रिप्शन में आपको एक Dicount Link मिल जाएगा। मैंने यहाँ से डोमेन होस्टिंग वगैरह सब कुछ परचेस करके उसी पे मैंने सारा सब कुछ सिखाया है, ठीक है। ऐसा सर्टिफिकेट हर एक चीज मैंने इस वीडियो में कवर किया है, तो आप इस वीडियो को देख के समझ सकते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो चलिए अब वापस आ जाते हैं हम अपने शेयर्ड होस्टिंग प्लान में। अब नॉर्मली हम किसी भी web hosting से शेयर्ड होस्टिंग प्लान को परचेस करते हैं क्योंकि सबसे सस्ता वो पड़ता है, लेकिन यहां पर Bluehost फिर से स्पेशल है क्योंकि Bluehost जो है WordPress होस्टिंग को शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस में प्रोवाइड करवा पाता है। बहुत अजीब है सुनने में, सुनने में काफी अजीब बात है कि कोई कंपनी शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे WordPress होस्टिंग कैसे प्रोवाइड करवा सकती है। WordPress होस्टिंग इतना एडवांस होता है, WordPress होस्टिंग के अंदर हमें डेडिकेटेडली रैम मिलता है, डेडिकेटली कोर सीपीयू मिलता है, डेडिकेटेडली इनपुट आउटपुट प्रोसेस मिलता है। तो ये सारी जो चीजें होती है ये डेडिकेटेडली मिलते हैं, ठीक है, जिनके बारे में कहीं बात नहीं होती है यहाँ पे, लेकिन ये सब चीजें शेयर्ड होस्टिंग में भी होती है और WordPress होस्टिंग में होती है। लेकिन शेयर्ड होस्टिंग में ये रैम, कोर सीपीयू और इनपुट प्रोसेस होते हैं जो होते हैं वो शेयर्ड होते हैं और WordPress होस्टिंग में डेडिकेटेडली मिलते हैं। लेकिन यहां पर आप देखो प्राइस, ये है शेयर्ड hosting प्लान्स, ठीक है, इसके प्राइस देख लेते हैं। इंडिया और यूएस सर्वर दोनों मिलते हैं, प्राइस दोनों में प्राइस बिल्कुल सेम है, 169, 279, 279, basic plan, plus plan, choice plus plan, 169, 279, 279, ठीक है। अब देखते हैं WordPress hosting में बेसिक में 169, प्लस में 279 और चॉइस प्लस में भी 279। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर प्राइसेस बिल्कुल सेम है। तो अगर कोई hosting कंपनी आपको शेयर्ड hosting के प्राइस में WordPress hosting दे पा रही है तो इसका एक ही एक मतलब होता है कि WordPress खुद क्योंकि Bluehost को रिकमेंड करता है और Bluehost की जो कंपैटिबिलिटी है वो इतनी अच्छी है कि WordPress ने खुद ने Bluehost को ये पावर दिया है कि वो जो है WordPress hosting को शेयर्ड hosting के प्राइस पे बेच सकता है। तो इसका मतलब यह है कि जो प्राइसिंग कहीं ना कहीं जो प्राइसिंग वगैरह लगती है वो Bluehost को थोड़ी कम लगती है क्योंकि Bluehost की कंपैटिबिलिटी ज्यादा अच्छी है, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं कि अब अगर WordPress hosting लेगा, अब क्योंकि प्राइस जब सेम है तो कोई भी बंदा WordPress hosting ही लेगा, क्योंकि एक जो बेनिफिट है वो मैंने आपको बता दिया कि सब कुछ आपको डेडिकेटेडली मिलता है। और इसके अलावा आपको यहाँ पे जो बेसिक प्लान है उसमें एक वेबसाइट मिलता है, प्लस प्लान में अनलिमिटेड वेबसाइट्स और चॉइस प्लस प्लान में अनलिमिटेड वेबसाइट्स। अब प्लस और चॉइस प्लस की जो प्राइस है वो बिल्कुल सेम है, और लेकिन चॉइस प्लस के अंदर आपको दो एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं, डोमेन प्राइवेसी और डेली वेबसाइट बैकअप। और डेली वेबसाइट बैकअप जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर नहीं होगा तो आपको मैनुअली बैकअप लेना पड़ेगा, लेकिन मैनुअली बैकअप लेने का तब तक पॉसिबल है जब तक आपके पास एक वेबसाइट होगी या दो वेबसाइट होगी या फिर मैक्सिमम तीन वेबसाइट होगी। हर रोज आप काम करने के बाद उनका बैकअप ले सकते हो, लेकिन जैसे ही 4, 5, 10, 15, 20 वेबसाइट आपकी जब हो जाएगी तब आप डेली बैकअप नहीं ले पाओगे खुद से, क्योंकि हर दिन काम करने के बाद आपके लिए पॉसिबल नहीं होगा कि आप रात को सोने से पहले डेली बैकअप लेके सो पाओ, है ना। तो ये भी एक अजीब बात है कि हाँ, या फिर अगर आप बैकअप लोगे भी तो भी आपको एक अलग से प्लगइन उसके लिए रखना पड़ेगा। काफी सारे लोग सोचेंगे कि यार हम तो बैकअप शेड्यूल कर लेंगे, डेफिनेटली आप बैकअप शेड्यूल कर लोगे, ठीक है, लेकिन वहां पर भी आपको ये तो करना पड़ेगा ना कि एक एक्स्ट्रा प्लगइन यूज करना पड़ेगा, और वो सारी डिफिकल्टीज आपको आएगी जब आप एक एक्स्ट्रा प्लगइन वगैरह यूज करोगे तो आपकी वेबसाइट पे एक्स्ट्रा लोड आएगा, एक्स्ट्रा लोड आएगा तो कहीं ना कहीं आपकी वेबसाइट की स्पीड को कॉम्प्रोमाइज करेगा। डेफिनेटली hosting कंपनी एक फाउंडेशन होती है कि hosting कंपनी अगर अच्छी है, वो आपको अच्छा खासा स्पीड प्रोवाइड करवाती है तो आपको एक पावर मिलता है। आप उस पावर को बहुत सारे प्लगइन डाल के खराब कर दोगे तो मतलब क्या है, ठीक है। ब्लू ब्लू जैसी टॉप की कंपनी ने आपको इतनी सारी फैसिलिटीज दी है, तब आप जो है प्लगइन डाल के अगर आप खराब कर देते हो उसको। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप जो है कि यहाँ पर एक वेबसाइट का बैकअप आप लेने के लिए आप प्लगइन का यूज करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप इतने सारे वेबसाइट यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, ठीक है, 20-25 वेबसाइट आप होस्ट कर रहे हो अगर मान लो चॉइस प्लस प्लान में, या फिर 5-10 वेबसाइट, तो 5-10 वेबसाइट के अंदर आप उसी प्लगइन को यूज कर रहे हो, है ना, उसी प्लगइन को 5-10 वेबसाइट में आप यूज कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं वो 5-10 वेबसाइट आपकी इसी होस्टिंग में जो है वो स्टोर रहने वाली है। और इस होस्टिंग को आपको जो टोटल रैम देखने को मिलता है वो मिलता है तीन जीबी रैम। तीन जीबी रैम मार्केट में कोई भी प्रोवाइड नहीं करवाता है, ठीक है। क्यों प्रोवाइड करवाते हैं तीन जीबी रैम? क्योंकि आपको सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस जो है वो देखने को मिले। अब उस परफॉर्मेंस में आप बहुत सारी वेबसाइट डाल रहे हो, उन सबके अंदर आप डाल रहे हो वो सेम प्लगइन जो है जो कि आपका बैकअप और रिस्टोर करने का काम करता है, तो गाइस कहीं ना कहीं लोड तो पड़ेगा, है ना। तो आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट वेबसाइट है उसमें आप चाहो तो प्लगइन डाल देना, लेकिन तो वो रिक्वायरमेंट नहीं है। डेली वेबसाइट बैकअप जहां पे मिलता है वहां पर आपको कुछ भी करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, कंपनी आपके लिए खुद बैकअप लेके रखती है, ठीक है। तो इसलिए ये चीज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और डोमेन प्राइवेसी भी है, काफी सारे लोगों के लिए डोमेन प्राइवेसी बहुत मैटर करता है, क्योंकि डोमेन प्राइवेसी होता है कि कुछ वेबसाइट्स ऐसे होती है जहां पर आप जो है चेक कर सकते हो कि ये डोमेन किसका है, ठीक है, तो वो आप चेक करके देख सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोग ये नहीं चाहते कि उनका डोमेन कोई चेक करे और उनका नाम उन्हें पता चल जाए, ठीक है, किसके नाम से रजिस्टर्ड है ये उन्हें पता नहीं चलना चाहिए। इस तरीके से डोमेन प्राइवेसी की लोगों को रिक्वायरमेंट होती है। तो ये जो चीज है इसका आपको ध्यान रखना है कि डोमेन प्राइवेसी अगर मिल जाता है तो अच्छी बात है, बाकी अगर आपको रिक्वायरमेंट नहीं हो तो आप छोड़ भी सकते हो, वो कोई इश्यू वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो है प्लस की जगह आपको चॉइस प्लस प्लान लेना चाहिए, क्योंकि आपको सेम प्राइस में दो चीजें एक्स्ट्रा मिल जाती है। अब लेना कब चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बेसिक प्लान आपको तब लेना चाहिए जब आप एक साल के लिए ले रहे हो, और चॉइस प्लस प्लान आपको तब लेना चाहिए जब आप तीन साल के लिए ले रहे हो। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, ये हमेशा याद रखना। कभी भी आप जब होस्टिंग परचेस करते हो तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है। बेसिक प्लान आपको एक साल के लिए लेना चाहिए और चॉइस प्लस प्लान आपको तीन साल के लिए परचेस करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि बेसिक प्लान में आप सिर्फ एक ही वेबसाइट होस्ट कर सकते हो और पहले साल में जरूरत नहीं पड़ती है आपको दूसरा वेबसाइट होस्ट करने की। लेकिन जैसे ही दूसरा साल आएगा, आप बिगिनर से एडवांस लेवल पर पहुंच जाओगे, तब आपको लगेगा कि एक से ज्यादा वेबसाइट बनाते हैं, तब आप यहाँ पर दूसरी वेबसाइट को होस्ट नहीं कर पाओगे और तब आपको एक और होस्टिंग लेनी पड़ जाएगी, तब आपको एक्स्ट्रा कीमत उसकी देनी पड़ेगी। तो उस केस में मैं ये कहता हूं कि चॉइस प्लस प्लान अगर आप पहले से ही लेके चलोगे तब आपको होस्टिंग का पैसा नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपको डोमेन लेना है और डोमेन इसके साथ आप होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। बेसिक प्लान अगर आप लेते हो तो इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि कोई भी होस्टिंग कंपनी आपको बेसिक प्लान में, सबसे सस्ते प्लान में 50 जीबी का एसएसडी स्टोरेज नहीं प्रोवाइड करवाएगी। 50 जीबी का एसएसडी स्टोरेज कोई भी कंपनी प्रोवाइड नहीं करवाती है इस प्राइस रेंज पे। जो सबसे सस्ता प्लान है उसमें कोई भी नहीं देता है, कोई भी वन जीबी रैम भी प्रोवाइड नहीं करवाता है बेसिक प्लान में। तो ये सब कुछ जो है आपको Bluehost में देखने को मिलेगा।
और WordPress Hosting में आपको एक एक्स्ट्रा चीज जो देखने को मिलती है वो है फ्री स्टेजिंग एनवायरनमेंट, यानी कि अगर आपके पास WordPress Hosting है और आपकी वेबसाइट उस पर रन हो रही है और आपको अपने वेबसाइट का डिजाइन चेंज करना है तो आप यहाँ पे ये कर सकते हो कि आपके वेबसाइट का एक कॉपी क्रिएट कर सकते हो। उस कॉपी के अंदर जो भी डिजाइन का चेंजेस करना है आप उसमें कर सकते हो और उसके बाद जो वो कॉपी है उसको आप यहाँ पे पब्लिश कर सकते हो और तब तक आपकी जो पुरानी वेबसाइट है वो चलती रहेगी। लेकिन अगर आपके पास WordPress Hosting नहीं होगा तो उस केस में आपको अपने WordPress को अंडर मेंटेनेंस मोड में रखना पड़ेगा और जब तक आपकी वेबसाइट के नए डिजाइन का काम चल रहा होगा तब तक आपका अंडर मेंटेनेंस में जो वेबसाइट है वो पड़ी रहेगी और ती-, दो तीन चार दिन जब तक आप जितना टाइम आपको लगने वाला है उतने टाइम में आपकी वेबसाइट बंद रहेगी और आपका बिजनेस बंद रहेगा। आपकी ब्लॉगिंग से अगर अर्निंग हो रही होगी तो वो बंद हो जाएगी और बिजनेस से अगर आपकी अर्निंग हो रही होगी तो वो तीन चार दिन के लिए बंद रहेगी। लेकिन WordPress Hosting में क्योंकि आपको स्टेजिंग एनवायरनमेंट देखने को मिलता है, इस वजह से आप जो है अपने कॉपी पर नया डिजाइन बना सकते हो, तब तक आपके पुराने वेबसाइट को आप लाइव रख सकते हो। जैसे ही आपकी कॉपी पर डिज-, नया डिजाइन कंप्लीट हो जाए तो आप उसमें ओरिजिनल वेबसाइट के साथ इसको रिप्लेस कर सकते हो। तब तक उसके बाद आपकी जो नया डिजाइन है वो शो होने लग जाएगा। इसके अलावा बाकी सारी चीजें बिल्कुल सेम है, जैसे कि आपको WordPress वेबसाइट माइग्रेशन देखने को मिलेगा, ईमेल मार्केटिंग टूल देखने को मिलेगा, एसईओ टूल देखने को मिल जाता है, यहाँ पे ऑटोमेटिक मैलवेयर स्कैन देखने को मिलेगा, स्पीड बूस्टिंग सीडीएन आपको यहाँ पे जो कि क्लाउडफ्लेयर की मैंने बात कर दी थी, वेबसाइट स्टैट डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये सब कुछ है और WordPress थीम्स वगैरह देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीजें जो है प्रीमियम थीम्स है, ये सब hundred plus free premium WordPress themes है। हालांकि आ, इसके लिए एक अलग से Distance Link मैं प्रोवाइड करवा दूंगा कि आपको दुनिया भर के प्रीमियम थीम्स अगर आपको एक डिस्काउंटेड प्राइस में चाहिए तो वो आप कहाँ से ले सकते हो, उसके लिए मैं एक अलग से लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जाके आप परचेस कर सकते हो। बहुत ही कम प्राइस है, मतलब 90% डिस्काउंट आपको डायरेक्टली मिलेगा। मान लो कि पांच हजार रुपए की कोई थीम है तो आपको पांच सौ रुपए मिल जाएगी लाइफ टाइम के लिए। तो वो उसका जो Distance Link है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। और एक लाइफ टाइम मेंबरशिप भी है उसमें, अगर आप लेना चाहोगे तो वो लाइफ टाइम मेंबरशिप भी आप ले सकते हो उस लिंक से जाके। और वहां पर आपको जो है आ, एक बार अगर आपने वो मेंबरशिप ले लिया तो लाइफ टाइम के लिए जितने भी दुनिया में प्रीमियम थीम्स है, प्रीमियम प्लगइन्स है, एच टी एम एल टेम्पलेट्स है, सी एस एस, जो कुछ जावास्क्रिप्ट, जो भी टेम्पलेट्स है, ड्रूपाल, मैजेंटो, जूमला, इन सब चीजों के सारे थीम्स, टेम्पलेट सब कुछ आपको free of cost life time downloads देखने को मिल जाएंगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर याद रखने की बात यह है कि अगर आप एक साल के लेते हो तो बेसिक प्लान और तीन साल के लेते हो तो चॉइस प्लस प्लान। अब बात, बात कर लेते हैं रिन्यूअल की। और जैसे ही रिन्यूअल आता है ना, रिन्यूअल आते ही बहुत सारी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि रिन्यूअल के टाइम पे जो 169 में लिया हुआ प्लान था वो आपको 300 रुपीज में रिन्यू होगा, और ये 400 में और ये 500 में। तब फर्क आ जाता है प्लस में और चॉइस प्लस में।
अब इस कॉस्टिंग को कम कैसे किया जाए? इस कॉस्टिंग को आप कम कर सकते हो, जो टेक्निक मैं यूज करता हूं उसका यूज करके आप इसे कम कर सकते हो। वो ये है कि जब जैसे ही आपकी होस्टिंग खत्म होने वाली होगी तो आपको पता होगा, तो आप उसको एक महीने पहले इस नंबर पे कॉल करो जो कस्टमर केयर नंबर है, और वहां पे कॉल करके आप बोल सकते हो कि मुझे अपना होस्टिंग रिन्यूअल मेरा आ रहा है और मुझे डिस्काउंट चाहिए रिन्यू करने के लिए, ठीक है। तो वो आपको जो डिस्काउंट देंगे वो मोस्ट प्रोबेबली वही प्राइस होगी जिस प्राइस में आपने खरीदा था, यानी कि आपको ना तो इस प्राइस पर रिन्यू करने की जरूरत है, ना कि इस पे, ना कि इस पे। तो उस केस में आपको चॉइस प्लस प्लान ही लेना है और बेसिक प्लान ही लेना है, ठीक है। आपकी जो रिन्यूअल प्राइस रहेगी वो बिल्कुल सेम रहेगी जिस प्राइस में आपने परचेस किया है, ठीक है। तो ये था वो सीक्रेट जो कि आपको याद रखना। अगर एक महीने पहले अगर आप कॉल कर देते हो तब तो आपका ये काम हो जाएगा, लेकिन अगर मान लो कि आपके पास एक दिन ही बचा है रिन्यू करने में, तब आप कॉल करते हो तो आपका काम नहीं होगा, क्योंकि होस्टिंग कंपनी को भी ये बात पता है कि आपके होस्टिंग को एक्सपायर होने में सिर्फ एक ही दिन बचा है। एक दिन में तो आप दूसरी होस्टिंग ढूंढ भी नहीं पाओगे कि कौन सी होस्टिंग आपके लिए अच्छी है, ठीक है। तो कोई दूसरी होस्टिंग पे आप शिफ्ट करोगे, आपको माइग्रेशन करना पड़ेगा, बहुत सारे लफड़े रहेंगे और ये सारा चीज एक दिन में नहीं हो सकता। तो हो सकता है आपको शायद डिस्काउंट ना मिले, लेकिन एक महीने पहले अगर आप कॉल करोगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो ये दोनों वीडियोस के लिंक भी मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर ऐड कर दूं, लेकिन अगर मैं अपलोड करते वक्त भूल गया तो आप ये कीवर्ड्स का यूज करके इन वीडियोस को देख सकते हो और इनके डिस्क्रिप्शन में भी आपको Discount Link मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो, और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि इसी से हमें आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि जैसे ही मुझे इसी तरह की कोई भी डिस्काउंट लिंक्स वगैरह मिले, कोई ऑफर्स वगैरह आए, तो मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूंगा। ठीक है, तो आज की वीडियो सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, इससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।